बांग्लादेश और वियतनाम जैसे देशों में खरीदारों से भारतीय कपास की मजबूत मांग के कारण cotton कैंडी की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। हालांकि वैश्विक स्तर पर मिलिंग मांग में सुस्ती के कारण यह तेजी कम हुई है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में बेहतर फसल की संभावनाओं के कारण तेजी पर विदेशों में ब्रेक लगती दिखाई दे रही है। अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति ने आगामी सीजन 2024 से 25 के लिए कपास उत्पादक क्षेत्र, उत्पादन, खपत और व्यापार में बढ़ोतरी का अनुमान लगाया है। इसके अतिरिक्त कम उत्पादन और बढ़ती खपत के कारण भारत के कपास के स्टॉक में 2023 से 2024 में लगभग 31 परसेंट की गिरावट आने की उम्मीद है, जो तीन दशकों में अपने सबसे निचले स्तर पर पहुंच जाएगा। भंडार में यह कमी दुनिया के दूसरे सबसे बड़े उत्पादक से निर्यात को सीमित कर सकती है, जिससे वैश्विक कीमतों को सपोर्ट मिलेगा, लेकिन संभावित रूप से स्थानीय कपड़ा कंपनियों के मार्जिन पर असर पड़ सकता है। चालू सीजन में भारत का कपास उत्पादन थोड़ा कम होकर 30.97 मिलियन गांठ होने का अनुमान है, जिससे खपत बढ़ने की उम्मीद है। हालांकि निर्यात बढ़कर 2.20 मिलियन गांठ होने का अनुमान है। दरअसल किसानों द्वारा अधिक रिटर्न वाली फसलों की ओर रुख होने के कारण भारत का कपास उत्पादन थोड़ा कम होकर 25.4 मिलियन गांठ होने का अनुमान है। इस बीच कपड़ा और परिधान उत्पादों की उच्च घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय मांग के कारण मई 2024 से 25 के लिए चीन का कपास आयात बढ़कर 2.4 मिलियन मीट्रिक टन होने का अनुमान है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि कपास के स्टॉक में कमी के चलते कीमतों में तेजी बन सकती है। Bureau report, Market Times TV.